स्टडी सक्सेस ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। आइए हम लोग ट्रिक के माध्यम से प्रोटोजोआ से होने वाला रोग को याद करते हैं। प्रोटोजोआ से होने वाला रोग उसको हम लोग ट्रिक से याद करते हैं। तो देखते हैं, कल आम पानी में पका, यानी प्रोटोजोआ से होने वाला रोग का ट्रिक है। क्या है ट्रिक? कल आम पानी में पका। तो इस ट्रिक को याद करते हुए हम लोग प्रोटोजोआ से होने वाला रोग, जितने भी रोग हैं उनको हम लोग आसानी से याद कर लेंगे। कुछ लोग को, कुछ लोग कमेंट किए थे कि प्रोटोजोआ से होने वाला रोग को ट्रिक से आप बताइए, ट्रिक से बताइए, तो वही हम लोग जो हैं आज लेकर के आए हैं। आज का वीडियो यही है मेरा, प्रोटोजोआ से होने वाला रोग। तो देखिए, कल आम पानी में पका, तो यह ट्रिक है, कल आम पानी में पका। तो कल मतलब हो गया काला जर। क्या है? काला जर। और आम मतलब अमीबी पेचिस हो गया, अमीबी पेचिस हो गया। पास से पायरिया हो गया। पायरिया मतलब जब हम मुंह धोते हैं तो तुरंत बार बार जो है मसूड़ा से ब्लड आता है, वह घटना जो है पायरिया कहलाती है। और नी से हो गया निंद्रा रोग, मतलब हर समय बार बार जो नींद आने की प्रोसेस जो होती है वही हो निंद्रा। और म से हो गया मलेरिया। और पका मतलब हो गया पेचिस। तो आइए हम लोग देखते हैं प्रोटोजोआ से होने वाला रोग कल आम पानी में पका। तो कल मतलब काला जर हो गया, आम अमीबी पेचिस हो गया, पा से पायरिया हो गया, नी से निद्रा हो गया, में मलेरिया हो गया, पका मतलब पेचिस हो गया। तो आज यहीं तक रहने देते हैं, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग और कुछ ट्रिक के माध्यम से बताएंगे।